हरियाणा में इस समय मंडियों को लेकर कई सवाल खड़े किए जा रहे हैं कि मंडियों में जो गेहूं पड़े हैं किसानों की, क्योंकि लगातार ओलावृष्टि हो रही है, वह नहीं उठाए जा रहे हैं और सरकार से ये कहा जा रहा है कि उसको उठाया जाए, जिसको लेकर आज आम आदमी पार्टी अनुराग ढांडा की तरफ से सरकार को घेरा गया है। हम इस समय हमारे साथ अनुराग ढांडा मौजूद है। सर, आपसे जानना चाहेंगे क्योंकि मंडियों में फसलें पड़ी हैं, लगातार ओलावृष्टि हो रही है जैसे आपने कहा, और हम भी देख रहे हैं मौसम भी लगातार बदल रहा है, किस तरीके के आंकड़े भी आज आपने पेश किए?
देखिए, सुनियोजित तरीके से भारतीय जनता पार्टी किसानों के ऊपर यह अत्याचार कर रही है। सुनियोजित तरीके से आर्थिक दंड देने की कोशिश किसानों को की जा रही है। भारतीय जनता पार्टी की सरकार क्लेम करती है कि बहत्तर घंटे के अंदर किसानों को उनकी फसल का हम दाम दे देते हैं, उनके अकाउंट में पैसे पहुंच जाते हैं। लेकिन 38 लाख मीट्रिक टन गेहूं इस वक्त हरियाणा की मंडियों में अलग-अलग जगह पे पड़ा हुआ है, जिसमें से ज्यादातर खुले में पड़ा हुआ है। मौसम की मार पड़ रही है उसके ऊपर। उसके बावजूद भी उठान की कोई व्यवस्था मंडियों के अंदर नहीं है। मंडियों की व्यवस्था ठप पड़ी हुई है पूरी तरह से। ये सिर्फ इसलिए कि जब तक वो गेहूं उठेगा नहीं, जब तक वो सरकारी गोडाउन में पहुंचेगा नहीं, बहत्तर घंटे वाला क्लॉक शुरू होगा नहीं। जब वो गोडाउन में पहुंच जाता है उसके बहत्तर घंटे के अंदर किसान को उसकी फसल का दाम मिलता है। इसलिए सरकार जानबूझ के सुनियोजित तरीके से किसानों को दंडित कर रही है, क्योंकि किसान उनको भारतीय जनता पार्टी के किसी भी उम्मीदवार को किसी गांव में घुसने नहीं दे रहे हैं। उनका पूरे हरियाणा के अंदर विरोध हो रहा है। जिस तरीके से साढ़े सात सौ किसानों की शहादत भारतीय जनता पार्टी ने ली और जिस तरीके से शुभकरण की को गोली मारी गई, उन सब चीजों की चलते किसान विरोध कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी का। और भारतीय जनता पार्टी जानबूझकर सुनियोजित तरीके से उठान को रोक करके मंडियों से।
पर सरकार ये दावा कर रही है कि हमने मंडियों से फसल भी उठा रहे हैं, किसानों का हम लोग साथ भी दे रहे हैं। कितने किसान आप तक पहुंचे हैं या आपने उन तक पहुंच की है कि आपके सामने, क्योंकि आपने आंकड़े भी आज पेश किए हैं और उसमें भी आपने बताया कि इतने प्रतिशत जो है वो पड़ी है। आप लोग, आप लोगों ने विजिट किया था, किसानों ने आपसे संपर्क किया था और किसान से, और क्या आपने सरकार तक ये आंकड़े पहुंचाए?
देखिए, हम तो लगातार मंडियों में ही रहते हैं, किसानों के बीच में ही रहते हैं। इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि कुरुक्षेत्र में 35 लाख क्विंटल खुले आसमान के नीचे गेहूं पड़ा हुआ है इस वक्त। सोनीपत के अंदर भी अगर आप देखेंगे तो 16-17 लाख क्विंटल गेहूं जो है वो इस वक्त मंडी में पड़ा हुआ उठान का इंतजार कर रहा है। रोहतक में 10 लाख क्विंटल भीग गया गेहूं मंडी में पड़ा हुआ, बारिश हुई थी वहां पर। कैथल के अंदर 16 लाख कट्टे तीन मंडियों में पड़े हुए हैं, उनका उठान नहीं हो रहा है, बहुत स्लो उठान है वहां पर भी। हांसी में 4 लाख क्विंटल गेहूं का उठान नहीं हो रहा है, मंडी में पड़ा हुआ है। भिवानी के अंदर 30% अभी तक उठान हुआ है, 2.5 लाख क्विंटल गेहूं मंडियों में पड़ा हुआ है। मेरा सवाल सरकार से ये है कि ये तो उनको भी पता था कि जब सीजन आता है तो किस किस स्पीड के साथ अनाज उनके पास पहुंचेगा, व्यवस्था पहले से करके रखनी चाहिए थी।
जानबूझ करके, हमारा ये स्पष्ट आरोप है कि जानबूझ के भारतीय जनता पार्टी किसानों को प्रताड़ित करने के लिए, चुनाव में किसानों के ऊपर दबाव बनाने के लिए उनको आर्थिक नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रही है। जानबूझकर उठान को धीमा करके पेमेंट रोका गया।
आप लोग अपनी तरफ से कुछ कर रहे हो, आप लोग अपनी तरफ से किसानों के लिए जो फसल, हालांकि सरकार का प्रेरोगेटिव होता है, लेकिन आप लोगों की तरफ से भी कुछ हेल्प की जा रही है?
देखिए, हम जिला स्तर पर भी इस मुद्दे को हमने उठाया है जिला प्रशासन के सामने, और जब वहां बात नहीं बनी तो उसके बाद हम इस आज इस सार्वजनिक तौर पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार की इन कमियों को उजागर कर रहे हैं। हमारा मानना है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार को तुरंत एक्शन में आते हुए किसानों को तुरंत उनकी पेमेंट रिलीज करनी चाहिए। एक सप्ताह से लेके 23 दिन हो गए कई किसानों को जो सरसों की फसल की पेमेंट के इंतजार कर रहे हैं, तेईस तेईस दिन हो गए, उनकी पेमेंट अभी तक नहीं आई। इससे ज्यादा बड़ी ज्यादती कोई नहीं हो सकती। किसान छह महीने मेहनत करके अपना पूरा सीजन निकाल के इस पल का इंतजार करता है जब वो अपने सारे खर्चे इस पेमेंट से निकालने वाला है, और उस पेमेंट को रोक करके उसको बाधित किया जा रहा है, उसके काम को बाधित किया जा रहा है, उसको आर्थिक नुकसान पहुंचाया जा रहा है। ये स्पष्ट तौर पे भारतीय जनता पार्टी की खीज है, क्योंकि उनको कहीं पर भी इस बार समर्थन नहीं मिल रहा पूरे हरियाणा के अंदर।
सर, अगर कुरुक्षेत्र सीट की बात की जाए, एक सीट आपको दी गई है हालांकि, लेकिन आप लोगों का चुनाव प्रचार इस समय किस तरीके से चला और कुरुक्षेत्र वो सीट है जहां से एक समय में जो अब मौजूदा सीएम है हरियाणा के, उन्होंने एक लीड से, क्योंकि कहीं ना कहीं उसका हब भी माना जाता है उस सीट को, किस तरीके की तैयारी चल रही है, किस तरीके से चुनाव प्रचार लगातार आपका हो रहा है?
देखिए, अगर उनका हब था तो भाग क्यों गए? अगर उनका हब था तो अभी तक प्रचार करने क्यों नहीं आए? तो कहीं ना कहीं जो मौजूदा सीएम है नायब जी, वो तो गायब रहे कुरुक्षेत्र लोकसभा से, और उसी का परिणाम ये हुआ कि भारतीय जनता पार्टी को किसी तरह उनकी इज्जत बचा के उनको किसी तरीके से निकालना पड़ा और मुख्यमंत्री बना के ऐसी स्थिति बनाई गई कि उनको चुनाव ना लड़ना पड़े वहां से। कुरुक्षेत्र में जिस दिन हमको सीट मिली थी, हमने उसी दिन कहा था कि ये धर्म युद्ध होगा यहाँ पे और यहाँ से तस्वीर बदलेगी। आप सोचिए कि वो वो दिन था जब लोग ये कहते थे कि 10 की 10 सीट भारतीय जनता पार्टी हरियाणा में जीतेगी, और आज का दिन है जब ये कहते हैं 6-7 सीटें हार रही है भारतीय जनता पार्टी। मुझे लगता है कांग्रेस पार्टी जैसे ही टिकटों का ऐलान करेगी, जैसे ही सारे उम्मीदवार मैदान में आएंगे, तब आप लोग भी और जनता भी ये कहने लगेगी कि 10 की 10 सीटें भारतीय जनता पार्टी हार रही है। कुरुक्षेत्र धर्म युद्ध से ही, कुरुक्षेत्र धर्म क्षेत्र से ही इस बदलाव की शुरुआत हुई थी और बहुत अच्छा चुनाव चल रहा है। भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ है पूरे हरियाणा में लोग।
Thank you so much sir. तो ये थे हमारे साथ बात करने के लिए अनुराग ढांडा, जिन्होंने दावा किया है कि कुरुक्षेत्र से ही एक बड़ा बदलाव होगा। वहीं फसलों को लेकर उन्होंने सरकार से अपील की है कि किसानों की फसलें जो हैं मंडियों से उठाई जाए। कैमरामैन अलजिंदर के साथ चंडीगढ़ से टीवी नाइन के लिए अमनप्रीत कौर।